ये बात बहुत बहुत धन्यवाद और रिक्वेश्ट टू एर्रीवन प्लीज सिट डाउन आप सब से निवेदन करता हूं कि प्लीज आप नीचे बैठ जाएए अरे भाई मारवाड़ी बोल तो हम जे लाग आ रहा है बाईजा बैठोंगा नहीं मित्रों मैं यकिन मानिये मेरी खुशी का कोई पार नहीं है मैं आज आपके बीच में उपस्तित हूँ मैं स्वामी मईश्वार अनन जी दीवान साथ और आप लोगों का बहुत बहुत इस मच पे उपस्तित तमाम मानुभाव रायपूर और आसपास के तमाम मित्रगण इन्होंने मुझे का कि मैं कुछ सुनाओ, मैं कुछ बोलू मैं यहाँ सिर्फ सुनने आया हूँ, कुछ बोलने नहीं आया हूँ और मैं धनवाद ग्यापित करना आया हूँ, दुर्गराम जी को कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि यहां बुलाएं इन्होंने इस बात की जानकरी देदी कि मैं मारवार का बेटा हूँ लेकिन मैं आपको एक राज की बात बताना चाहता हूँ जो शायद किसी को पता नहीं होगी कि मैंने यहां आने के लिए हां क्यों किया मैंने दुर्गराम को भी बॉमे में बताया नहीं कि मैंने यहां आने के लिए हां क्यों किया मैं बाला सती जी का भक्त हूँ, यहां तो आता ही हूँ साल में जितनी बार मौका मिलता है मैं बाला सती माता के दर्शन करने आता हूँ जितनी बार आना चाहे आता हूँ लेकिन रायपूर आने के लिए मैं इस पवित्र भूमी के पास आ रहा हूँ ये रिए मेरे बहुत बड़ी चीज है लेकिन एक बहुत बड़ी बात जो आप किसी को पता नहीं है, दुरगा राम को पता नहीं है, मैं इस गाऊ में पढ़ा हूँ आज से 40 साल पहले, जभ मैं इतना सा था जो बच्ची गाना गा रही थी तब मैं इसी स्कूल में जो यहां रोड पर हुआ करती है बस स्टेंड के थोड़ा सा आगे इस स्कूल में पढ़ता था एक क्लास का एक्जाम मैंने यहां दिया यहां पास की हरीपुर स्टेशन आते जाते थे हम लोग और इस गाओं में मैं रहा मैं पला बढ़ा तो आप लोगों का हक है मुझे पे मैं जितना जोदपुर का बेटा हूँ उतना ही राइपुर का भी बेटा हूँ क्योंकि मैं इस गाओं में पला हूँ मैं यहां तो मेरे लिए यहां आना एक बहुत बड़ी चालीस वरस बाद मैं उस जगे को देखना चाहता था उस घर को जाके देखना चाहता था जा मैं रहा कोशिश करूँगा मौका मिला तो जरूर जाओंगा मुझे और तो कोई नाम याद नहीं है हमारे महले में फकिरचन साहब रहते थे उनका नाम मुझे याद है कि वो आसपास रहा करते थे बाकी बहुत सारी याद हैं बच्पन यहाँ जोड़ा है तो मैं मेरी इस धर्दी पे आके बहुत प्रसंद हूँ बहुत खुश हूँ बहुत अलौकिक अनुभव मुझे हो रहा है एक आत्मिक आनंद का अनुभव मुझे हो रहा है और सबसे बड़ी बीट मैं आश्चर चकेत हूँ इतनी सारी घृड देखके यहाँ पर इतने लोग आपने एकटे कर दिये यह राजस्तानी कला के लिए लोग कराकारों के लिए बहुत बड़ी चीज है मैं हमेशा यही कहता हूँ मैं दुनिया में कहीं भी चला जाओ मेरे भीतर राजस्तान जिंदा रहता है मैं चाती ठोक ठोक के कहता हूँ कि मैं मारवार का बेटा हूँ हाँ मैं मारवारी हूँ क्योंकि एक आदमी को आप मारवार से बाहर निकाल सकते हो मैं हमेशा कहता हूँ एक आदमी को आप मारवार से बाहर निकाल सकते हो लेकिन आदमी के भीतर से मारवार बाहर नहीं निकाल सकते है जो हमारे भीतर है वो जिन्दा है जिन्दा रहना चाहिए आप माओं से ये निविदन करना चाहूंगा कि इस संस्कृति को बचाना है तो इन बच्चों के हाथ से मोबाइल छीन लो इनके हाथ में किताबें दे दो और एक निवे दिन और करना चाहूंगा आजकल जो हम बच्चों को कहते हैं आज़ें जरूर सिखाई अंग्रेजी अंतरराश्टी भाषा आनी चाहिए अंग्रेजी सिखाई ये उसके बिना तरक्की नहीं करेंगे हिंदी जरूर बोल लेंगे क्योंकि हमारी राष्ट भाषा है मैं भी बोल रहा हूं इन्हें दुनिया की हर भाषा सिखाई यह लेकिन मारवाडी भूलने मत दीजिए हमारी भाषा जिंदा रहेगी तो इस संस्कृती जिंदा रहेगी और भाषा का जिंदा रहना बहुत कँए कि कि अराम से ब recep ahí दिकत नहीं है नहीं को समस्य नहीं और कि पि अर्म सा ठjekt को डिकते अपने लोग है कोी समस्या नहीं है मैं अक्तर कहता हूँ बाई कि मैं हम अक्तर कहता हूँ हम ना पूड के भी बहुत कुछ पूल ने आप दिए प्स कि क्या तुमने खाना खा लिया दुर्गाराम जैसे दुनिया के किसी व्यक्ति को तुम पूछो कि तुमने खाना खा लिया तो एक लंबा चोड़ा सेंटेस बोलेगा नहीं अभी तो कारेक्रेम खतम नहीं हुआ है मैंने खाना नहीं खाया मैं थोड़े दिर बाद खाना लिए वोगे का नो I haven't eaten food I'll eat now हम मारवाड़ी उसे पूछो खाना खाय लिया कि हमें कुछ बोलने की आवश्चा नहीं हमारी भाषा का सौंदर इतना है कि कुछ भी दरोत नहीं है हमारे एक कोई बुज़र्ग लेड़ जाते हैं तो हम कहते हैं पौड ना पौड रिया है हम जोद्पूर में कहते हैं पौड रिया है तो हमारे कोई चाचा जी लेटे वे पौड यहां और बोले पौड था तो जरे जरे था रहे काकी सा जिंदा अबार तो पढ़िया है यह यह हमारी भाषा का सौंदर है दुनिया में कित्रे भी अंग्रेश क्योंने हो जाएं मैं जानता हूं कई बार में जब बच्चों को पढ़ाता हूं मोटिवेशन क्लास ल पौड पौड बिचत्र जगड़ा नहीं वहत्पिस लोटी अंटी वीया नहों पेतिया डबलग डॉर सो भीतर से भाषा जाती नहीं है और जानी चाहिए भी नहीं भाषा को जिंदा रखिये जक्ति को वक्ति से जोड़िये मजभ जाती प्रदेश भाषा एं जोड़ने का काम करती है, अलग नहीं करती मारवाड हमारी माँ है, मारवाड हमारी माटी है, मारवाड की गुद में हम पले बढ़े हैं, एक बहुत छोटी सी कहानी मुझे याद आती है, जिससे मैं आप सब को, सब बच्चों को एक बहुत छोटी सी बात कहना चाहता हूँ दस सेकंड में एक बच्चे ने हाथ खड़ा कर दिया और कहा सर मैंने हिंदुस्तान के नक्षे को जोड़ दिया पीचर बहुत प्रसंद हुए बोले बेटा तुमने कैसे किया वो बोला सर मैंने कुछ भी नहीं किया मैंने नक्षे को पलट दिया नक्षे के पीछे एक आदमी भी बनाओ था, मैं आदमी को जोडता चला गया, हिंदुस्तान अपने आप जोडता चला गया, व्यक्ति को व्यक्ति से जोड़िये, आदमी को आदमी से जोड़िये, अपना वतन से बہتर कुछ नहीं होता, किसी ने बहुत ठीक कहा है, कि तोटने और बिखरने का चलन मांग लिया हमने हालात से शीशे का बतन मांग लिया हम भी खड़े थे तकदीर के दर्वाजे पे लोग दौलत पे गिरे हमने बतन मांग लिया